Drishti ias के Audio Article program में आपका स्वागत है। आज का Audio Article the Hindu में प्रकाशित लेख Ayushman Bharat the big budget scheme तथा बिजनेस टुडे में प्रकाशित लेख union budget 2018 Ayushman Bharat to be the world's biggest health care scheme says PM Modi के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। यह Audio Article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 2 के सामाजिक न्याय खंड से जुड़ा हुआ है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। आयुष्मान भारत या मोदी केयर। 1 फरवरी 2018 को केंद्र सरकार द्वारा पेश किए गए आम बजट 2018-19 में आयुष्मान भारत की घोषणा की गई, जिसके बाद पूरे देश में यह चर्चा का विषय बन गया। यह विश्व का अब तक का सबसे बड़ा सरकारी वित्त पोषित स्वास्थ्य देखरेख कार्यक्रम होगा, जिसे ओबामा केयर की तर्ज पर मोदी केयर का भी नाम दिया जा रहा है। इसके तहत द्वितीयक एवं तृतीयक स्तरीय देखरेख अस्पताल में भर्ती होने पर भारत के 10 करोड़ गरीब एवं सुभेद्य परिवारों को प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवरेज प्रदान किया जाएगा। इस बड़ी फ्लैगशिप योजना की परिकल्पना नीति आयोग ने की है। हालांकि नीति आयोग ने पहले यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की पेशकश की थी, जिसमें कुल 25 करोड़ परिवारों को शामिल किया जाना था, लेकिन यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की लागत अधिक होने के कारण इसके बदले आयुष्मान भारत को लाया गया, जिसमें सिर्फ 10 करोड़ परिवारों को शामिल किया गया। वर्तमान में इस योजना के तहत देश की 40% जनसंख्या लाभान्वित होगी। आगे इस योजना का विस्तार कर देश की बाकी बची आबादी को भी इसके दायरे में लाया जा सकता है। आइए अब हम चर्चा करते हैं कि आयुष्मान भारत योजना क्या है एवं यह किस प्रकार भारतीय नागरिकों के स्वास्थ्य देखभाल को सुरक्षा प्रदान करेगी। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया के सिद्धांत पर आधारित आयुष्मान भारत योजना लाई गई। इस योजना के दो भाग हैं। पहला है राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना, जिसके तहत द्वितीयक और तृतीयक स्तरीय देखरेख अस्पताल में भर्ती होने पर देश के 10 करोड़ परिवारों को प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा। इससे 50 करोड़ लोग लाभान्वित होंगे, जबकि वर्तमान राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत गरीब परिवारों को महज 30,000 रुपए की सालाना कवरेज हासिल है। राज्यों के पास इस योजना को लागू करने के लिए ट्रस्ट मॉडल या बीमा कंपनी आधारित मॉडल अपनाने का विकल्प होगा, लेकिन ट्रस्ट मॉडल को प्राथमिकता दी जाएगी। इस योजना के लिए इस वर्ष 2000 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है।
योजना के दूसरे भाग के अंतर्गत देश भर में 1.5 लाख से ज्यादा हेल्थ एवं वेलनेस सेंटर खोले जाएंगे ताकि स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली को लोगों के घरों के नजदीक लाया जा सके। इन केंद्रों पर विस्तृत स्वास्थ्य देखभाल सुविधाएं प्रदान की जाएंगी, जिसके तहत मातृ शिशु एवं गैर संक्रामक बीमारियों से देखभाल आदि शामिल हैं। इन केंद्रों पर इलाज के साथ साथ जीवन शैली से जुड़ी बीमारियां जैसे हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज एवं टेंशन पर नियंत्रण के लिए विशेष प्रशिक्षण का भी प्रावधान होगा। ये केंद्र आवश्यक दवाइयां और जांच सेवाएं भी मुफ्त उपलब्ध कराएंगे। इन सेंटरों में प्रिवेंटिव भूमिका निभाने की अत्यधिक क्षमता होगी एवं इन केंद्रों को अपनाने के लिए CSR और लोकोपकारी संस्थाओं के जरिए निजी क्षेत्र को भी आमंत्रित किया गया है। इस योजना के लिए 1200 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। आयुष्मान भारत के लाभार्थियों की पहचान सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना 2011 के आधार पर होगी। गुणवत्तापूर्ण चिकित्सा और स्वास्थ्य देखरेख की पहुंच में वृद्धि करने के लिए देश में मौजूदा जिला अस्पतालों को अपग्रेड कर 24 नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों की स्थापना की जाएगी। खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में अवसंरचना एवं योग्य मेडिकल प्रोफेशनल की कमी संबंधित चुनौतियों के कारण भारत में तृतीयक स्तर की देखभाल सुविधाओं का लाभ लोगों को नहीं मिल पाता। इन्हीं चुनौतियों का सामना करने के लिए प्रत्येक 3 संसदीय क्षेत्रों के लिए कम से कम एक मेडिकल कॉलेज और देश के प्रत्येक राज्य में कम से कम एक सरकारी मेडिकल कॉलेज की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। उपरोक्त पहलों के लिए केंद्र और राज्य की हिस्सेदारी क्रमशः 60:40 के अनुपात में होगी। इस योजना के तहत अनुशंसित रकम को लाभार्थियों तक पहुंचाने के लिए कैशलेस मॉडल को अपनाया गया है, जिसके अंतर्गत योजना का लाभ उठाने वाले गरीब मरीजों का इंश्योरेंस किया जाएगा एवं जरूरत पड़ने पर उनका कैशलेस इलाज किया जाएगा। इससे रीइंबर्स मॉडल की तरह खुद के खर्चे से इलाज करवाकर सरकार से 5 लाख रुपए तक की रकम वापस पाने का झंझट नहीं होगा। आयुष्मान भारत के तहत स्वास्थ्य क्षेत्र के ये दो पहल 2022 तक नए भारत का निर्माण करेंगी, जिससे उत्पादकता एवं कल्याण में वृद्धि होगी एवं मजदूरी की हानि तथा दरिद्रता से बचा जा सकेगा। इन योजनाओं से खासकर महिलाओं के लिए स्वास्थ्य क्षेत्र में रोजगार के लाखों अवसर सृजित होंगे। यह योजना भारत के स्वास्थ्य क्षेत्र में गेम चेंजर साबित होगी। यह स्वास्थ्य क्षेत्र के संचालन, क्रियान्वयन, श्रम शक्ति संबंधी एवं कॉरपोरेट अस्पतालों की लोभी प्रवृत्तियों जैसी चुनौतियों से निपट सकेगा। इस योजना के अंतर्गत गरीब परिवार न केवल सरकारी बल्कि प्राइवेट अस्पतालों में भी इलाज करवा सकेंगे। यह योजना लोगों में स्वास्थ्य बीमा के प्रति अत्यधिक जागरूकता का निर्माण करेगी एवं इसके द्वारा प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों से जुड़ी विभिन्न चुनौतियों का सामना कर जन स्वास्थ्य को बेहतर बनाया जा सकेगा। इस योजना का विशाल आकार, कवरेज तथा प्रत्येक परिवार हेतु तय राशि उद्योगों के मुख्य खिलाड़ियों को इस क्षेत्र की तरफ आकर्षित करेगा। यह जिला एवं सब डिविजनल स्तरों पर भी हेल्थ सेक्टर में बड़े निजी निवेश को सुगम बनाएगा। अब हम बात करेंगे कि वे क्या परिस्थितियां थीं जिनके कारण इस योजना को लाने की आवश्यकता पड़ी। साथ ही हम इस योजना की सफलता पूर्व शर्तों तथा संबंधित चुनौतियों पर भी गौर करेंगे। भारत एक लोक कल्याणकारी राज्य है जो असमानता में कमी लाने के लिए प्रतिबद्ध है एवं भारत को विकास करने हेतु एक स्वस्थ भारत की भी आवश्यकता है। परंतु स्वतंत्रता के दशकों बाद स्वयं को वैश्विक स्वास्थ्य के नक्शे पर सफलतापूर्वक स्थापित करने के बावजूद भारत स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं से संबंधित चुनौतियों का सामना करने में असफल रहा है। यह एक विरोधाभास ही है कि भारत एक ओर जहां विकसित देशों के लिए भी चिकित्सा पर्यटन के अवसर मुहैया करा रहा है, वहीं ग्रामीण भारत की 70% आबादी गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं से वंचित है। यहाँ तक कि शहरी क्षेत्रों में भी स्वास्थ्य देखभाल सुविधाएं ऐसी नहीं हैं जो देश की बढ़ती स्वास्थ्य जरूरतों को पूरा कर सके। इन सब के पीछे मुख्य कारण सरकारी तथा गैर सरकारी एजेंसीज के पास संसाधनों की अपर्याप्त उपलब्धता है। दूसरा कारण स्वास्थ्य देखभाल पर निम्न सरकारी व्यय का होना है। वर्तमान में सरकार द्वारा किया जा रहा स्वास्थ्य देखभाल व्यय कुल जीडीपी का लगभग 1.5% ही है, जबकि राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 के अनुसार स्वास्थ्य देखभाल पर खर्चे को जीडीपी के लगभग 2.5% तक लाना लक्षित है। सीमित जन स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं एवं सार्वजनिक अस्पतालों द्वारा प्रदान की जा रही निम्न गुणवत्ता वाली सेवाओं के कारण ही भारत में लोगों की निजी क्षेत्रों पर निर्भरता दर बढ़ रही है, जो वर्तमान में काफी ऊंची है। इन निजी क्षेत्रों द्वारा प्रदान की जा रही स्वास्थ्य सेवाओं की गुणवत्ता एवं चिकित्सा हेतु निर्धारित मूल्यों के ऊपर प्रभावी निगरानी तंत्र का अभाव है। इसके कारण निजी एवं सरकारी अस्पतालों के बीच चिकित्सा संबंधी एक बड़ा एवं अनुचित मूल्य अंतराल पैदा हो रहा है। साथ ही देश में अत्यधिक निम्न बीमा कवर का पाया जाना इन सारी स्थितियों को और भी खराब बनाता है। भारत में करीब 27% लोगों के पास ही स्वास्थ्य बीमा कवर है। यहाँ बीमारी के कारण होने वाले स्वास्थ्य संबंधी व्यय पूरे विश्व में उच्चतम हैं। देश में लाखों परिवारों को अस्पताल में भर्ती करने के बाद इलाज करवाने हेतु उधार लेना पड़ता है या संपत्तियां बेचनी पड़ती हैं। नेशनल हेल्थ पॉलिसी डॉक्यूमेंट के अनुसार भारत में 6.3 करोड़ से ज्यादा लोग स्वास्थ्य पर सामर्थ्य से अधिक व्यय किए जाने के कारण प्रतिवर्ष गरीबी में धकेले जाते हैं। यह प्रवृत्ति गरीबी में कमी लाने एवं आय वृद्धि हेतु चलाए जाने वाले महत्वपूर्ण सरकारी योजनाओं को निष्प्रभावी बनाती है।
इन्हीं सब चुनौतियों का सामना करने के लिए Ayushman Bharat योजना लाई गई है। यह देश से वादा करता है कि स्वास्थ्य पर क्षमता से अधिक व्यय के कारण कोई भी नागरिक गरीबी के दलदल में नहीं धंसेगा। अर्थात ऐसा देश जहां व्यक्ति पैसे की कमी के कारण गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल से वंचित नहीं रहेगा। इस योजना की सफलता पूर्व शर्तों में सर्वप्रथम कड़े विनियमनों का पालन करना शामिल है, जिस पर योजना की सक्षमता निर्भर करेगी। साथ ही इससे रिसाव एवं दुरुपयोग की आशंका में भी कमी आएगी। इस योजना के तहत लाभार्थियों को अस्पताल संबंधी चिकित्सा खर्चों का भुगतान सार्वजनिक एवं निजी अस्पतालों के साथ किए गए रणनीतिक क्रय के माध्यम से किया जाएगा। ऐसे में वे सेवाएं जिनके एवज में भुगतान किया जाएगा एवं वे शर्तें जिनके तहत भुगतान किया जाएगा, उन्हें अच्छे से परिभाषित किए जाने की आवश्यकता है। इस दौरान इलाज को लागत प्रभावी बनाने की चुनौती भी सामने आ सकती है। अधिक भुगतान के लालच में अस्पतालों द्वारा इलाज के खर्चे को बढ़ा चढ़ाकर बताए जाने की संभावना भी है, जिससे यह स्कीम अत्यंत खर्चीली साबित हो सकती है। साथ ही स्कीम को लागत प्रभावी बनाने की कोशिश में चिकित्सा मानकों से समझौता किए जाने के मामले भी सामने आ सकते हैं। अतः योजना की सफलता बहुत हद तक इस बात पर निर्भर करेगी कि लागत प्रभावशीलता के साथ साथ चिकित्सा मानकों का पालन किया जा रहा है या नहीं। योजना से संबंधित मुख्य चुनौतियों के अंतर्गत प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार लाना है, क्योंकि यदि प्राथमिक स्वास्थ्य सेवाएं उन्नत स्थिति में रहेंगी तो द्वितीयक एवं तृतीयक स्तर पर स्वास्थ्य सेवाओं की लागत में कमी आएगी एवं स्वास्थ्य सेवाएं और बेहतर बनेंगी। वर्तमान में इस स्कीम के लिए 2000 करोड़ रुपए की आवश्यकता है एवं आगे इस बजट में और वृद्धि की भी जरूरत पड़ेगी। इसके साथ ही सरकार को यह सुनिश्चित करना होगा कि आवंटित राशि सही उद्देश्यों के लिए खर्च हो। इसके सफल क्रियान्वयन के लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकारों तथा उद्योगों के साथ मिलकर काम करना होगा। अन्य चुनौतियों में लाभार्थियों की पहचान, रजिस्ट्रेशन, कार्ड उपलब्ध करवाने से लेकर अन्य तमाम प्रक्रियाओं को सही समय पर पूरा करना आदि शामिल है। अब हम देखते हैं कि क्या है यह यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज जिसे प्राप्त करने के प्रयासों के तहत Ayushman Bharat को लाया गया। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि इसे प्राप्त करने में निजी क्षेत्र कितनी प्रभावी भूमिका निभा सकते हैं। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का सामान्य अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति एवं समुदाय को आवश्यकता पड़ने पर बिना किसी वित्तीय परेशानी के स्वास्थ्य सेवाएं प्राप्त हो जाना। इन सेवाओं के अंतर्गत स्वास्थ्य प्रोत्साहन से लेकर रोकथाम, उपचार, पुनर्वास एवं दर्द निवारक देखरेख शामिल है। यह आय स्तर, सामाजिक स्तर, लिंग, जाति या धर्म के आधार पर भेदभाव किए बगैर देश के किसी भी हिस्से में रहने वाले नागरिकों को गुणवत्तापूर्ण, वहन योग्य, उत्तरदायी एवं उपयुक्त स्वास्थ्य सेवा को प्राप्त करने के लिए समान अवसर सुनिश्चित करता है।
यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज WHO के 1948 के संविधान पर आधारित है, जो स्वास्थ्य को एक मौलिक अधिकार के रूप में घोषित करता है। WHO विभिन्न देशों को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज प्राप्त करने के लिए जरूरी स्वास्थ्य तंत्र के विकास में सहयोग करता है। हालांकि सर्वजन स्वास्थ्य कवरेज का मुख्य लक्ष्य वित्तीय सुरक्षा था, परंतु इसमें पर्याप्त अवसंरचना निर्माण, कौशलयुक्त स्वास्थ्य श्रम शक्ति में वृद्धि, वहन योग्य दवाओं एवं तकनीकी तक पहुंच तथा गुणवत्तापूर्ण देखभाल को सुनिश्चित करना भी शामिल कर दिया गया। Ayushman Bharat योजना द्वारा भारत अपने सभी नागरिकों को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज अर्थात सर्वजन स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने की दिशा में धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, जो 2015 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा तय 17 सतत विकास लक्ष्यों में से एक है। इस प्रकार यह योजना भारत द्वारा 2030 तक यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को प्राप्त करने की अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धता की प्राप्ति में सहायक होगी। आइए अब देखते हैं कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को प्राप्त करने में निजी क्षेत्र किस तरह से योगदान कर सकता है। पहला है सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता के साथ मिलकर कार्य करना। इसमें अवसंरचना से संबंधित कमियों को दूर करना, द्वितीयक एवं तृतीयक स्तरीय स्वास्थ्य सुविधाओं में निवेश करना एवं नई सेवाओं तथा उत्पादों को शहर से संलग्न क्षेत्रों से परिचित कराना शामिल है। इससे स्वास्थ्य सेवाओं की पहुंच में विस्तार होगा तथा गुणवत्तापूर्ण देखभाल एवं स्वास्थ्य लागत के बीच विद्यमान अंतराल में कमी आएगी। दूसरा है प्राइवेट सेक्टर द्वारा स्वास्थ्य देखभाल क्षेत्र के लिए नवाचार को समर्थन देना। इसके अंतर्गत तकनीक प्रयोग जैसे स्मार्टफोन आधारित सेवाएं, कृत्रिम उपग्रहों की सहायता से टेलीमेडिसिन का प्रयोग इत्यादि शामिल हैं। इसमें स्वास्थ्य कर्मियों का प्रशिक्षण, गुणवत्ता प्रमाणीकरण, आंकड़ों का संग्रहण एवं उन्हें साझा करना तथा मॉनिटरिंग ढांचा आदि तैयार करना शामिल है। तीसरे तरीके में निजी क्षेत्रों द्वारा कर्मचारियों के स्वास्थ्य देखभाल हेतु निवेश भी शामिल है। यदि निष्कर्ष की बात करें तो देश की सबसे सुभेद्य जनसंख्या को आवश्यक सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित हो पाएगी या नहीं, यह इस बात पर निर्भर करेगा कि भारत सरकार राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना को कैसे क्रियान्वित करती है। भारत में स्वास्थ्य अवसंरचनाओं की निम्न स्थिति के कारण प्रत्येक भारतीय के लिए स्वास्थ्य बीमा जरूरी है एवं जिन देशों में लोगों को उच्च स्वास्थ्य बीमा कवरेज प्राप्त है उनकी जीवन प्रत्याशा भी उच्च है। इसलिए सरकार ने इस वर्ष स्वास्थ्य खर्चे में पिछले वर्ष के मुकाबले 12% की वृद्धि की है। इस योजना के द्वारा सर्वजन स्वास्थ्य कवरेज को प्राप्त करने की दिशा में एक कदम बढ़ाने का अर्थ होगा समानता, विकास प्राथमिकताओं एवं सामाजिक समावेशन तथा एकजुटता की तरफ कदम बढ़ाना।
भारत की नई राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017, जो नई बीमारियों एवं निवारक स्वास्थ्य सुविधाओं पर केंद्रित है, इसमें बताया गया है कि कैसे निजी क्षेत्र स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने में रणनीतिक भागीदार की भूमिका निभा सकता है। इससे यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को प्राप्त करने में मदद मिल सकती है। गंभीर बीमारियों का बढ़ता भार स्वास्थ्य लागतों पर दबाव पैदा कर रहा है, इसलिए वैल्यू चेन द्वारा गंभीर रोगों के प्रबंधन को उन्नत करने की जरूरत है। यूनिवर्सल हेल्थ केयर को प्राप्त करने की दिशा में कदम बढ़ाते हुए हम मैक्सिको जैसे विकासशील देश से भी शिक्षा ले सकते हैं कि कैसे एक मध्यम आय वर्ग वाले देश ने आर्थिक तथा स्वास्थ्य क्षेत्र में विद्यमान विभिन्न चुनौतियों के बावजूद अपने स्वास्थ्य तंत्र का कायापलट किया एवं एक दशक से भी कम समय में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को प्राप्त कर लिया। स्वास्थ्य देखभाल संबंधित ये सारी चुनौतियां भारत में भी विद्यमान हैं, जिनके समाधान के लिए हम मैक्सिको को रोल मॉडल के रूप में अपना सकते हैं। भारत द्वारा की गई यह पहल सिर्फ व्यक्तिगत उपचार संबंधी सेवाओं तक ही सीमित नहीं है, बल्कि यह जनसंख्या आधारित सेवाओं के सिद्धांत से जुड़ी है एवं IMF के अनुसार इसकी क्षमता संभावनाओं को देखते हुए नेपाल एवं अफगानिस्तान जैसे देश भी इस तंत्र को अपनाने की तैयारी कर रहे हैं। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। सवाल है, भारत जहां एक तरफ विकसित देशों के लिए भी चिकित्सा पर्यटन को बढ़ावा दे रहा है, वहीं दूसरी तरफ इसकी 70% ग्रामीण जनसंख्या अभी भी गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं से वंचित है। आयुष्मान भारत इस अंतराल को भरते हुए भारत को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज लक्ष्य को प्राप्त कराने की दिशा में किस सीमा तक सक्षम होगा? समालोचनात्मक उत्तर दें।